भाई कारों की दुनिया में कंपनी भी समझ चुकी है कि अब कस्टमर को क्या चाहिए। भाई कस्टमर को एसयूवी चाहिए और एसयूवी चाहिए वो बजट में भी हो। भाई 10 लाख रुपए के बजट में अगर आप एक बेस्ट एसयूवी सर्च कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं इस कार के बारे में आपको सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ। क्या कुछ आपको इसमें मिलने वाला है, क्या इंजन वारंटी मिलती है, क्या प्रोवाइड ये माइलेज कराती है, क्या सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, कितने एयरबैग मिलते हैं, सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल स्वागत करता हूं आप सभी का अपने channel Rahul Saini auto hub पर। तो चलिए बिना देरी किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अभी अपने साथ में है भाई KIA Sonet. 10 lakh रुपए में ये एसयूवी आपको मिलने वाली है और जो कुछ इसमें मिलने वाला है वो इस सेगमेंट की और किसी कार में आपको नहीं मिलने वाला है। भाई बहुत ही अच्छा इसमें गाड़ी के साथ में सेफ्टी प्रोवाइड कराई गई है किया के साथ किया ने। आइए बात कर लेते हैं इस बाइक गाड़ी के कलर्स ऑप्शंस के बारे में। भाई इस गाड़ी में हमें मल्टीपल कलर्स ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अभी जो अपने साथ में खड़ा है और ग्रीन, डार्क ग्रीन कलर के साथ में खड़ा हुआ है। बात कर लेते हैं अभी इस एसयूवी की डायमेंशंस के बारे में। डायमेंशन मीन्स इसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और वज़न के बारे में। भाई लंबाई की बात की जाए 3995 mm की हमें इसकी लंबाई देखने को मिल जाती है। चौड़ाई की बात की जाए तो 1790 mm की हमें इसकी चौड़ाई देखने को मिलती है और ऊंचाई की बात की जाए तो 1642 mm की हमें इसकी ऊंचाई देखने को मिलती है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो भाई इसमें हमें 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और 2500 mm का हमें इस बाइक गाड़ी में व्हील बेस देखने को मिलता है। अब इस कार को 360 डिग्री कवर कर लेते हैं। यह है इस कार की प्रॉपर राइट प्रोफाइल, यह है इस कार की प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल, इस कार की प्रॉपर फ्रंट प्रोफाइल। आइए पास से दिखा देता हूँ भाई। ये देखिएगा यहाँ के सेंटर में आपको किया का लोगो देखने को मिल जाता है, नीचे इसकी ग्रैब रेल देखने को मिल जाती है, रूफ रेल देखिए को कुछ इस प्रकार की है, काफ़ी अल्टीमेट है। नीचे यहाँ पर आपको इसके बम्पर पर ग्रे कलर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अल्टीमेट लग रहा है। नीचे यहाँ देखिएगा रेडिएटर ग्रिल कुछ इस प्रकार की देखने को मिलती है। हेडलैम्प सेटअप की बात करते हैं तो ये देखिएगा इसमें हमें LED headlamp setup नहीं मिलता है, हेलोजन बल्ब के साथ में इसका हेडलैम्प सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पर इसके इंडिकेटर मिलते हैं जो कि हमें हेलोजन बल्ब के साथ में ही मिलते हैं और नीचे आपको इसमें फॉग लैम्प देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इसके ये देखिएगा पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं, यहाँ एक यहाँ पर मिलता है और एक ये मिलता है। फ्रंट में हमें इसके 4 पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं। जो बम्पर का पैटर्न है वो कुछ इस प्रकार का है। ये देखिएगा बम्पर काफ़ी उभरा सा देखने को लगता है और जो कि काफ़ी ज़बरदस्त लगता है।
फ्रंट वाइपर की बात कर लेते हैं तो वाइपर हमें कुछ इस प्रकार के देखने को मिलते हैं। ये देखिएगा वॉशर इसके अंदर देखने को मिलते हैं। ये देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इसका फ्रंट मिरर देखने को मिलता है। साइड ORVM कुछ इस प्रकार के देखने को मिलते हैं। ये देखिएगा ORVM का पैटर्न कुछ इस प्रकार का है। इंडिकेटर यहाँ पर फेंडर में देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं फ्रंट टायर की, तो फ्रंट में हमें ये देखिएगा MRF company के टायर मिलते हैं, ट्यूबलेस टायर मिलते हैं। और फ्रंट टायर साइज़ में दिखाऊँ आपको तो ये देखिएगा 215/60 R16 के हमें फ्रंट टायर देखने को मिलते हैं। फ्रंट में हमें 16 इंचेस के एलॉय व्हील देखने को मिलते हैं, डायमंड कट एलॉय व्हील देखने को मिलते हैं और यहाँ पर इसमें किया की ब्रांडिंग भी देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको इसमें डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। ये देखिएगा राइट साइड के ORVM भी हमें कुछ इसी प्रकार के देखने को मिलते हैं। ऊपर आपको इसमें फैब्रिक रूफ रेल देखने को मिल जाती है और इसमें सनरूफ भी देखने को मिलता है। ये देखिएगा पीछे एंटीना यहाँ पर देखने को मिलता है, इसका डोर वाइजर यहाँ पर देखने को मिलते हैं, यहाँ पर डोर वाइजर देखने को मिलते हैं और डोर ओपनर आपको यहाँ देखने को मिलते हैं, पीछे वाले में भी आपको यही देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी में हमें 45 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है जिसको यहाँ पर मेंशन किया गया है। और रियर प्रोफाइल की बात करें तो रियर की प्रोफाइल हमें कुछ इस प्रकार की देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अल्टीमेट लग रही है। सेंटर में यहाँ पर किया की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी और इसमें कनेक्टेड आपको टेल लाइट देखने को मिलती है। ये देखिएगा काफ़ी अल्टीमेट है। और ये देखिएगा टेल लाइट है, यहाँ पर इसके इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। LED में आपको इसकी टेल लाइट देखने को मिलती है। यहाँ पर सोनेट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी जो कि 3D में है। और यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर, दो पार्किंग सेंसर, एक इधर और एक इधर देखने को मिल जाता है। नीचे आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलते हैं और नीचे एक यहाँ पर आपको रियर लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको रियर कैमरा भी देखने को मिल जाता है। देखिएगा हाई माउंटेन लैंप आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, डी फोगर भी मिलता है। ये देखिए इसमें हमें रियर में कोई भी वाइपर आपको देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर शार्प एंटीना देखने को मिलता है, ये देखिएगा। आइए भाई बाहर से मैंने आपको दिखा दिया, अब इसका इंटीरियर भी चेक कर लेते हैं। इसके इंटीरियर में आपको क्या कुछ मिलता है, आइए पहले यहाँ से दिखा दीजिएगा। फ्रंट डोर पर आपको ये देखिएगा सभी क्रूज कंट्रोल बटन आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं और ये यहाँ पर आपका डोर ओपनर और लॉक, सेंटर लॉक यहाँ से हो जाएगा और यहाँ पर पकड़ने के लिए हैंडल मिल जाता है। नीचे आपको एक बोतल होल्डर और स्पीकर यहाँ पर मिल जाते हैं और इसमें कुशनिंग सब प्लास्टिक में है, कहीं भी आपको इसमें सॉफ्ट टच देखने को नहीं मिलता है। आइए अब अंदर से दिखाता हूँ आपको। ये देखिएगा ये इसकी की है, कुछ इस प्रकार की इसकी की देखने को मिलती है और मैनुअल की एक आपको इसमें ये देखिएगा मिलती है और इसमें हम यहाँ पर की को इसकी इंसर्ट कर देते हैं। ये देखिएगा जैसे ही ओपन करेंगे इसके मीटर की ओपनिंग कुछ इस प्रकार की देखने को मिलती है। ये देखिएगा फुल्ली डिजिटल मीटर हमें इसमें देखने को मिलता है, ये देखिए। और यहाँ पर आपको किलोमीटर रीडिंग देखने को मिल जाएगी। इधर आप इसका मैं डोर बंद कर देता हूँ तो ये आप इसका ये बंद हो गया। ये देखिएगा यहाँ पर इधर RPM metre देखने को मिलेगा, इधर फ्यूल मीटर देखने को मिल जाता है, नीचे सभी नेविगेशन लाइट देखने को मिलती है, इधर सारे वॉल्यूम कंट्रोल बटन देखने को मिलते हैं। ये देखिएगा, ये देखिए यहाँ पर मोड, वॉल्यूम कंट्रोल, इधर क्रूज कंट्रोल के बटन देखने को मिलते हैं, किया की ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिलती है, एयर बैग, हॉर्न, और यहाँ पर इस साइड में आपको इसके वाइपर देखने को मिल जाते हैं, वाइपर होल्डर देखने को मिलता है, और इस साइड में आपको लाइट का स्विच और इंडिकेटर स्विच देखने को मिलते हैं। और इसमें ये देखिएगा फुल्ली आप डिस्प्ले देखते हैं, आपको कलर डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, और ये इस प्रकार का म्यूजिक इंफ्रा सिस्टम देखने को मिल जाता है। नीचे आपको AC का विंड ये एक इधर मिलता है और AC का विंड इधर मिलता है। यहाँ हैजार्ड लाइट का फीचर देखने को मिलता है, नीचे AC और सभी क्रूज कंट्रोल बटन नीचे। और इसके नीचे देखिएगा आपको यहाँ पर 12 वोल्ट का एक सॉकेट देखने को मिलता है, वायरलेस चार्जर देखने को मिलता है और एक USB एक चार्जर देखने को मिलता है। यह हमें 5 गियर के साथ में देखने को मिलती है रियर, और ये इसका ब्रेक लीवर यहाँ पर देखने को मिलता है, सीट बेल्ट होल्डर एक यहाँ पर ये देखिएगा आर्म रेस्टर देखने को मिलता है, आर्म रेस्टर कुछ इस प्रकार का है। और इस साइड में ये देखिएगा आपको एक डोर ओपन करने के लिए ये दिया गया है, एक AC का विंड यहाँ पर दिया गया है, रियर मिरर व्यू के लिए कैमरा, और यहाँ पर आपको एक लाइट दी गई है, ये देखिएगा। यहाँ पर इसका सनरूफ भी मिल जाता है, ये देखिएगा। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं, ये देखिएगा, अभी दिखाता हूँ भाई। ये देखिएगा ऊपर की ओर यहाँ पर इसका सनरूफ मिल जाता है, ये इसको मैनुअली करना पड़ता है और इसको यहाँ से ओपन करते हैं। ये देखिएगा मैं इसको यहाँ से पता हूँ और ये देखिएगा ये इसका सनरूफ अब ओपन हो गया है। ऊपर से व्यू दिखाऊँ तो कुछ इस प्रकार का इसका ऊपर का व्यू आता है और फ्रंट व्यू ये देखिएगा, कुछ पीछे का व्यू। अब इसको ऐसे ही यहीं से हम मैनुअली ऑफ कर सकते हैं, ये देखिएगा यहीं से ऑफ हो गया है ये, और इसको हाथ से बंद कर देते हैं, ये देखिएगा। आइए फ्रंट तो मैं आपको दिखा चुका हूँ, अब इसके पीछे की ओर चलते हैं, रियर सीट में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है उसके बारे में भी जान लेते हैं। टायर की बात कर लेते हैं तो रियर में भी हमें MRF company के ही टायर देखने को मिलते हैं और यहाँ पर इसके एलॉय पर किया की ब्रांडिंग मिलती है। 16 इंच के हमें इसमें डायमंड कट एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। ये देखिएगा रियर में भी 215/60 R16 के टायर देखने को मिलते हैं, लेकिन रियर में आपको ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलता है। ये आगे से तो मैंने दिखा दिया, अब पीछे से आपको दिखा देता हूँ उसमें क्या कुछ मिलने वाला है। ये देखिएगा भाई पीछे यहाँ आगे चेक कराइएगा, ये देखिएगा लेग रूम कितना अच्छा मिलता है, ये पास से दिखाइए भाई। मैंने ये इसकी सीट अपने हिसाब से पूरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर रखी है और थाई एरिया कंप्लीट कवर हो रहा है। काफ़ी अच्छा स्पेस हमें पीछे की ओर भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इसके डोर में ये देखिएगा, ये चीज़ आपको काफ़ी अल्टीमेट लगती है। ये कंपनी फिटेड ही आती है किया की गाड़ियों में, ये काफ़ी ज़बरदस्त है। और यहाँ से मैं इसके डोर को ऑफ बंद करता हूँ तो कुछ इस प्रकार की फीलिंग मेरे को आने वाली है। आइए अंदर से दिखा देता हूँ अब आपको इसमें क्या कुछ देखने को मिलता है। रियर में भी आपको दो एसी के विंड देखने को मिलते हैं, ये देखिएगा। और नीचे आपको दो USB C type port के आपको दो चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर एक लाइट मिल जाती है, ये देखिएगा, इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं हम यहाँ से। और सेम कुछ इसी प्रकार का इधर भी हमें व्यू देखने को मिल जाता है। इधर भी आपको एक बॉटल होल्डर देखने को मिलता है। रियर में आपको काफ़ी अच्छा स्पेस इसके देखने को मिल जाता है। इसका रियर भी दिखा देता हूँ, बूट स्पेस भी आपको चेक कराता हूँ। चलिए आप पीछे चेक करते हैं। ये अब मैं आपको इस गाड़ी का बूट स्पेस भी चेक करा देता हूँ, कितना हमें इसमें बूट स्पेस देखने को मिलता है। यहाँ पर इसको एक बटन दिया गया है जिसके हेल्प से हम इसको ओपन कर सकते हैं, ये वाला, ये देखिएगा। नीचे यहाँ पर आपको दो लाइट भी दी गई है, ये देखिए। अब इस गाड़ी के बूट स्पेस की बात की जाए तो भाई इसमें हमें 385 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है, काफ़ी अल्टीमेट है। 3 बड़े बैग हम आराम से इसमें कैरी कर सकते हैं। ये इसके पॉली बैग पड़े हुए हैं सारे जो सीट कवर के हैं। और ये देखिएगा इसके ये टूल किट है और भाई ये फर्स्ट एड किट है किया की ओर से इसमें। और इसकी स्टेपनी मैं आपको दिखा देता हूँ, दिखाए ना भाई एक मिनट, स्टेपनी ये देखिएगा भाई, ये इसमें रियर स्टेपनी देखने को मिलती है इसमें यहाँ पर। और स्टेपनी में ये देखिएगा भाई, रियर में आपको 195/65 R की 15 की स्टेपनी देखने को मिलती है। भाई बहुत छोटी सी स्टेपनी आपको इसमें देखने को मिलती है। यहाँ पर किया ने कॉस्ट कटिंग की हुई है और ये इसके सभी टोल किट्स इसमें देखने को मिलती है। यहाँ पर ये इसकी ये हमारी स्टेपनी मिलती है वो कुछ इस प्रकार की देखने को मिलती है। बूट स्पेस काफ़ी अच्छा मिलता है, लेकिन बूट स्पेस में आपको कोई भी लाइटिंग देखने को नहीं मिलती है। इतना सा बूट स्पेस हमें इस गाड़ी में देखने को मिलता है। आइए अब बात करते हैं इस गाड़ी के प्राइस, माइलेज, वारंटी की। भाई वारंटी की बात की जाए तो किया की ओर से आपको इसमें 3 साल की इंजन वारंटी प्रोवाइड की जाती है अनलिमिटेड किलोमीटर तक, ठीक है। और प्राइस माइलेज की बात करें तो यह गाड़ी आपको लगभग 17 से 20 तक का माइलेज निकाल कर देने वाली है। बाकी आपकी राइडिंग पर डिपेंड करता है आप किस प्रकार से अपने व्हीकल को यूज़ कर रहे हैं, किस प्रकार की रोड कंडीशन है और किस प्रकार की राइडिंग कंडीशन होने वाली है। प्राइस की बात करें तो भाई यह गाड़ी आपको 9,36,000 रुपये एक्स शोरूम देखने को मिलेगी और कंप्लीट ऑन रोड आते आते यह गाड़ी आपको 11,24,000 रुपये तक देखने को मिल जाएगी। इसमें आपकी एसेसरीज भी इंक्लूडेड है, जो भी आपके सीट कवर वगैरह हो।
तो भाई आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारा चैनल है Rahul Saini auto hub के नाम से, और अगर आप यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं, फेसबुक पर हमारी प्रोफाइल है Rahul Saini पीजे के नाम से। फटाफट जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पेज को फॉलो कर लीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।